हिमाचल परदीश कॉंग्रेस की नई कार्यकारनी का गठन बहुत जल्द कर लिया जाएगा दिल्ली हाई कमान से चर्चा करने के बाद शिमला लूटे कॉंग्रेस परदीश अद्धिक्ष कुलदीफ सिंडराथोर ने बताया कि संगेटन में ऐसे लोगों को तवज्जी दी जाएगी जो संगेटन के लिए पूरस में दे और पार्टी की गतिविदियों को जन जन तक पहुंचाने के लिए काम करें ऐसे लोगों को ही कॉंग्रेस कार्यकारनी में शामिल किया जाएगा हिमाचल परदेश कॉंग्रेस की नई कारेकारनी का गठन बहुत जल्द कर लिया जाएगा कॉंग्रेस के परदेश शीर्ष नेताओं से विचार बेमश करके कारेकारनी का गठन कर लिया जाएगा दिल्ली हाइकमान से भी इस मुद्ध पर चर्चा करने के बाद शिमला लौटे कॉंगरिस परदेश अदेख्ष कुल्दीप सिंग राथाओर ने बताया कि संगठन में ऐसे लोगों को तवज़ो दी जाएगी जो संगठन के लिए पूरा समय दे सकें और पार्टी की गतिवि हैं लेकिन संगठन हमारा हर जगह पर अभी हम पांच और छे तारीकों हमने शिमला में बैठक बलाईए, जिसमें हमारे जो अभी पूरो व्लोक कॉंगरिस कमिटी के अध्यक्ष हैं, पूरो जिला ध्यक्ष हैं, हमारे पार्टी के विधायक हैं, हम सब से चर्चा कرف करेंग पूरे ब्लॉक्स, मुझे 70 ब्लॉक्स पे चर्चा करनी है, मुझे 13 जिलों पे चर्चा करनी है और उसी तरह मुझे प्रदेश कार्यकारणी की चर्चा करनी है तो इसमें थोड़ा समय लगे रहा कार्यकरम के लिए आये थे, तो यह बहुत अच्छी बात है कि उनको एक स्पिकर का महत्वपूर्ण ओदा महाराष्टर में दिया गया है और निश्चित तोर पे मुझे लगता है कि कॉंग्रेस पार्टी को जहां महाराष्टर में फाइदा होगा और पुरे देश में फाइदा होगा और जो ये गटपंदन बनाएं, वो गटपंदन जो है सरकार को अच्छे डंग से चलाएगा और भारतिय जन्ता पार्टी के जो साथी हैं, जो NDA के साथी हैं, वो दीरे दीरे जो है उनसे दूरी बनाने लगें तो शिव सेना का ये पहला कदम है, आने वाले समय में आप देखेंगे, कि NDA के जो उनके दूसरे स्योगी दल है, वो भी दीरे दीरे उनसे दूरी बनाने का प्रयास करें कुल्दीप राठाओर ने परदेश और केंदर सरकार पर महंगाई पर लगाम ना लगाने के आरो भी लगाए, उनने कहा कि प्याज की कीमते सौ पहुंच चुकी हैं और लोगों की जेपर भारी बोज पढ़ रहा है, सरकार कीमतों पर लगाम लगाने के लिए कोई कदम नह उठा रही है महंगाई दिन परती दिन बढ़ रही है और ये सरकार जो है नियंतरण करने में पिल्कुल असफल से तो हो रही है कुल्दीब सिंग राठावर ने गुड़िया मामले को लेकर कहा कि सी बी आई जाँच गुड़िया के परिजन और लोगान सतुचता है क्योंकि फॉरंसिक रिपोर्ट में जो तत्थे सामने आये थे उसके बाद से मामले में एक से ज्यादा संबलिक्ट लोगों की आशन का जताए जा रही थी इसलिए मामले की फिर से जाँच होनी चाहिए उन्होंने कहा कि दो साल पहले जो गुड़िया कांड हुआ था तो उस समय भाजपा ने परदेश की कॉंगर्स सरकार पर काई आरोप लगाये थे और काफी होहला भी किया था और कॉंगर्स पर मामले को ती और भारतिय जनता पार्टी ने जो है तोबा मचाई पूरा ये लोग सडकों पर आ हैं उसके बाद तो इनकी सरकार हैं हिमाचल में इनकी सरकार हैं दिली में इनकी सरकार है, CBI ने भी जांच की लेकिन CBI के हाथ में भी कुछ नहीं लगा, अब जिस तरह से गुडिया के जो माता पिता है और भकी जो लोग हैं, उनके रिष्टेदार हैं, आम लोग हैं, वो भी जो है कहीं न कहीं CBI की जो रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट पुलिसर्स, बड़े तीन ओफिसर्स, जो हमारे पुलिस के निलंबित थे, उनको भी बाहल किया गया, तो मेरा ये मानना है कि सरकार को जो है, कोई जो भी असली गुनागार है, वो जो है सामने आने चाहिए, तो हम भी उस की मांग का समर्थन करते हैं, जो गुडिया की मात पितने की, कि इसकी फिर से जो है, जांच होनी चाहिए, केवल अपने समय में इन्होंने इसको राजनितिक मुद्दा बनाने का प्रियास किया, आज केंदर और हिमाचल में इनकी सरकार हैं, तो इस दिशा में गंबीरता से प्रियास होना चाहिए, वहीं कुल्दी प्राठा हावी अंदोलन था, उस वक्त लगता था कि पूरा देश जा गया है, हमारे जो न्याय पालिका है, वो भी उसने भी इस मामले को बड़ी गंबीरता से लिया, लेकिन मुझे लगता है कि अभी भी हमारे देश में जो है, जो सरकार का या परशाशन का जो दबाव होना चाहि जो परशाशन का की पकड़ होनी चाहिए, वो कहींने कहीं डिली है, अभी जो ये मामला सामने आया, ये निश्य तोर पे दिल दहलाने वाला है, और हमारा पार्टी की तरफ से ये सरकार से भी हमारा निवेदन है, नियाय पालिका से, कि ऐसे मामलों को बहुत सक्ती से लिया